Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का लबनान की इमदाद में तौसी का ऐलान। वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि मुश्किल की इस घड़ी में कनाडा लबनान के साथ खड़ा है। मॉन्ट्रियल की बंदरगाह पर मुलाजमीन की हड़ताल। कनाडा की सरकारी मुलाजमीन की यूनियन और मैरीटाइम एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन के माबैन मुज़ाकरात सत्तर दिन से जारी हैं। क्यूबेक में बच्चों की स्कूलों में वापसी। ग्रेड फाइव और इससे ज़्यादा के तलबा को स्कूल हॉलवेज में मास्क पहनना होंगे। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख बीस हज़ार एक सौ बत्तीस हो गई। अमरीकी अदालत ने सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के समन जारी कर दिए। समन साबिक सऊदी इंटेलिजेंस अहलकार की दरख्वास्त पर जारी किए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की प्रेस ब्रीफिंग के दौरान वाइट हाउस के बाहर फायरिंग। खुफिया सर्विस से मुतालिक गार्ड्स ने मुसल्लह शख्स को गोली मार दी। मायूस ना हो डब्ल्यू एच ओ के सरबरा का कहना है कि एक सौ पैंसठ अद्विया साज कंपनियां कोरोना वैक्सीन की तैयारी में लगी हुई हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद दो करोड़ दो लाख अस्सी हज़ार छः सौ पंद्रह तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें सात लाख उनतालीस हज़ार सात सौ पैंसठ हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया है कि कनाडा धमाके के बाद लबनान के अवाम की इमदाद के लिए मजमूई तौर पर 30 मिलियन डॉलर के लिए मज़ीद 25 मिलियन डॉलर मुहैया कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने लबनान के लिए मज़ीद इमदाद का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से जारी बयान में कहा गया है, मुश्किल की इस घड़ी में कनाडा लबनान के साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया है कि कनाडा धमाके के बाद लबनान की अवाम की इमदाद के लिए मजमूई तौर पर तीस मिलियन डॉलर के लिए मज़ीद पच्चीस मिलियन डॉलर मुहैया कर रहा है। इस फंडिंग से भरोसामंद शराकत दारों को फौरी तौर पर इंसानी ज़रूरतों की तकमील और जल्द बहाली के लिए कोशिशों की मदद की जा सकेगी। कनाडा की हुकूमत लबनान मैचिंग फंड के ज़रिए कनाडा की अवाम के साथ लबनान की मदद जारी रखेगी, जिसके लिए हुकूमत पाँच मिलियन डॉलर देगी। कनाडा और लबनान की अवाम और हुकूमत की करीबी और देरीना दोस्ती है। बयान में कहा गया कि कनाडा सैकड़ों लबनानी कैनेडियन का घर है, जो मुल्क भर की कम्युनिटीज़ में अपना हिस्सा डालते हैं। मॉन्ट्रियल की बंदरगाह पर मुलाजमीन की हड़ताल। यूनियन के मुताबिक सबसे बड़ा मसला काम के औकात और उजरत का है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मॉन्ट्रियल की बंदरगाह पर मुलाजमीन की हड़ताल के सबब वहाँ काम शदीद मुतासर हुआ है। ग्यारह सौ ज़ायद कारकुनान ने गैर मुअय्यना मुद्दत के हड़ताल का ऐलान किया है। कनाडा की सरकारी मुलाजमीन की यूनियन और मैरीटाइम एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन के माबैन मुज़ाकरात सत्तर दिन से जारी हैं। यूनियन के मुताबिक सबसे बड़ा मसला काम के औकात और उजरत का है। जुम्मे के रोज़ क्यूब ने हड़ताल का ऐलान किया, जिसके बाद मेंबरों की तरफ से चार रोज़ा हड़ताल की तजवीज़ दी गई है, जिसने जहाज़ों को दूसरी बंदरगाहों की तरफ मोड़ने पर मजबूर किया है। यूनियन के अहदेदारों का कहना है कि उन्होंने हड़ताल को रोकने के लिए आजिरों की एसोसिएशन को 45 दिन की पेशकश की है। इस एसोसिएशन के तर्जुमान ने इस पेशकश को मुस्तरद करते हुए कहा कि ये एम ई ए ही था जिसने किसी मुआहिदे की पेशकश की थी, जिसकी सरजनिश हुई थी। दिन के वक्त की हड़तालों के जवाब में उनके आजिर मैरीटाइम एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन ने गुज़िश्ता हफ्ते ओवरटाइम की शरह में कमी की थी। मॉन्ट्रियल में वाटर फ्रंट पर एक हज़ार एक सौ पच्चीस लॉन्गशोरमैन, फोरमैन और देखभाल करने वाले कारकुन करीब दो सालों से इज्तिमाई मुआहिदे के बगैर काम कर रहे हैं। मॉन्ट्रियल पोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि तकरीबन 6,300 कारोबार बंदरगाह पर मुनहसर हैं, जिनमें तकरीबन उन्नीस हज़ार मुलाजमतें इसके कामों से मुंसलिक हैं। क्यूबेक में बच्चे स्कूलों को वापस आ रहे हैं। तलबा जो ग्रेड फाइव और इससे ऊपर के हैं, इन्हें दालान और आम इलाकों में मास्क पहनने की ज़रूरत होगी। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। क्यूबेक के ग्रेड फाइव और इससे ज़्यादा के तलबा को स्कूल हॉलवेज में मास्क पहनना होंगे, ताहम क्लासरूम्स में कोई पाबंदी नहीं होगी। क्यूबेक में बच्चे स्कूलों को वापस आ रहे हैं। तलबा जो ग्रेड फाइव और इससे ऊपर के हैं, इन्हें दालान और आम इलाकों में मास्क पहनने की ज़रूरत होगी, लेकिन क्लासरूम में इसकी ज़रूरत नहीं होगी। सूबे के वज़ीर तालीम का कहना था कि बच्चों और नौ उम्र नौजवानों के लिए अपने स्कूलों को दोबारा खोलना बहुत ज़रूरी है। जब इनसे पूछा गया कि तलबा को क्लासरूम्स में मास्क क्यों पहनना पड़ेगा, क्यूबेक पब्लिक हेल्थ के डायरेक्टर ने कहा कि इससे बच्चों को मुश्किल होगी। सूबे में एलिमेंट्री और हाई स्कूल के तमाम तलबा की इस माह के आखिर में स्कूल वापस आने की तवक्को है। सेहत से मुतालिक अहम मसाइल वाले बच्चों को दूर दराज से सीखने का ऑप्शन फराहम किया जाएगा। कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ सत्तासी तक जा पहुँची है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख बीस हज़ार एक सौ बत्तीस हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ सत्तासी तक जा पहुँची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद साठ हज़ार छः सौ सत्ताईस हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार छः सौ छियानवे तक पहुँच चुकी है।
Unprecedented global crisis being shaped.
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के मुतासरीन की मजमूई तादाद चालीस हज़ार एक सौ इकसठ तक जा पहुँची है।
Today, they're facing a new historic challenge. And once again,
गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोई हलाकत रिपोर्ट नहीं हुई। सूबे में हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार सात सौ छियासी है। अल्बर्टा में ग्यारह हज़ार छः सौ सत्तासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि दो सौ तेरह अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में चार हज़ार पैंसठ अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद एक सौ पचानवे है। अमरीकी अदालत ने सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के समन जारी कर दिए। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। अमरीकी अदालत ने सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के समन जारी कर दिए। बैनुल अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी अदालत ने समन साबिक सऊदी इंटेलिजेंस अहलकार की दरख्वास्त पर जारी किए हैं। डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया की जानिब से जारी किए गए समन की नौइयत ऑफिशियल है, जिसमें दरख्वास्त गुजार किसी शख्स के खिलाफ कानूनी चाराजोई करने का हक रखता है। अदालत में दायर की गई दरख्वास्त में इल्ज़ाम आयद किया गया था कि साबिक इंटेलिजेंस अहलकार के कत्ल की कोशिश की गई थी। साबिक इंटेलिजेंस अहलकार पर कनाडा में हमला कराया गया। दरख्वास्त में कहा गया कि साबिक सऊदी इंटेलिजेंस अहलकार अलजबरी कनाडा में रिहाइश पजीर है और सऊदी अरब ने इंटरपोल पर अलजबरी के रेड वारंट जारी किए हैं। सऊदी अरब ने कनाडा से अलजबरी को बेदखल करने का मुतालबा भी किया हुआ है। अलजबरी के दो बच्चे गुज़िश्ता मार्च से लापता हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कोरोना वायरस से मुतालिक प्रेस ब्रीफिंग दे रहे थे। इस दौरान वाइट हाउस के बाहर ज़ोरदार फायरिंग की आवाज़ आई। फायरिंग की आवाज़ से खौफ हरास फैल गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की प्रेस ब्रीफिंग के दौरान वाइट हाउस के बाहर फायरिंग हो गई, जिसके बाद खुफिया सर्विसेज से मुतालिक गार्ड्स ने मुसल्लह शख्स को गोली मार दी। ट्रंप को प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर जाना पड़ा। तफसीलात के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कोरोना वायरस से मुतालिक प्रेस ब्रीफिंग दे रहे थे। इस दौरान वाइट हाउस के बाहर जोरदार फायरिंग की आवाज़ आई। फायरिंग की आवाज़ से खौफ हरास फैल गया। ट्रंप को अमरीकी सीक्रेट सर्विस के एक एजेंट ने हंगामी तौर पर वाइट हाउस के ब्रीफिंग रूम से बाहर निकाला। सदर ट्रंप को प्रेस रूम से वापस ओवल ऑफिस ले जाया गया। अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर ट्रंप ने दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर बताया कि खुफिया गार्ड्स ने वाइट हाउस के बाहर एक मुसल्लह शख्स को गोली मार दी और इसे जख्मी हालत में अस्पताल ले जाया गया है। सिक्योरिटी स्टाफ ने कहा है कि हालात कंट्रोल में है, इसलिए वापस आ गया हूँ। खबर रसां एजेंसी के मुताबिक इस वाक़े के बाद वाइट हाउस को लॉकडाउन कर दिया गया। ये फायरिंग वाइट हाउस से सिर्फ एक ब्लॉक फासले पर सत्तरवीं स्ट्रीट और पेंसिल्वेनिया एवेन्यू के करीब की गई। पुलिस अभी भी इस मुश्तबा शख्स का मकसद जानने की कोशिश कर रही है और इस मामले में मजीद तफसीलात फराहम करने की कोशिश जारी है। मुलजिम को मकामी अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन इसकी हालत फौरी तौर पर मालूम नहीं हो सकी। डब्ल्यू एच ओ के सरबराह का कहना था कि कोरोना मरीजों की तादाद बढ़ चुकी है, लेकिन हमें हिम्मत से काम लेना चाहिए। कोरोना पर काबू की पूरी उम्मीद है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
आलमी इदारा सेहत डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस ने दुनिया को उम्मीद दिलाई है कि वो मायूस ना हो। तकरीबन एक सौ पैंसठ अद्विया साज कंपनियां कोरोना वैक्सीन की तैयारी में लगी हुई हैं। गैर मुल्की खबर रसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अपने एक बयान में डब्ल्यू एच ओ के सरबराह का कहना था कि कोरोना मरीजों की तादाद बढ़ चुकी है, लेकिन हमें हिम्मत से काम लेना चाहिए। कोरोना पर काबू की पूरी उम्मीद है। उन्होंने कहा कि जिस तरह न्यूजीलैंड और रवांडा जैसे मुल्कों ने कोरोना पर काबू पाया, इस तरह दीगर ममालिक भी पालेंगे। लॉकडाउन के बायस आलमी मईशत भी ज़बूं हाली का शिकार है और लोगों की नज़रें कोरोना वैक्सीन पर जमी हुई हैं। टेड्रोस का कहना है कि एक सौ पैंसठ में से छह कंपनियां क्लिनिकल ट्रायल तीसरे मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। उन्होंने मजीद कहा कि जिस तरह पोलियो और खसरे की बीमारी वैक्सीन होने के बावजूद मौजूद है, इसी तरह हमें कोरोना के साथ भी रहना पड़ सकता है। वैक्सीन वबा का खात्मा कर देगी या नहीं, ये कहना कबल अज़ वक्त होगा। चीन के शहर वुहान में कोरोना वायरस की जंग लड़ते मुतासरीन और तिब्बी अमले को खराज तहसीन पेश करने के लिए ड्रोन लाइट शो का इनेकाद किया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज़ बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख छियासठ हज़ार दो सौ एक अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद बावन लाख बावन हज़ार हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस एक लाख एक हज़ार नौ सौ ज़िंदगियां निगल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद तीस लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ तक जा पहुंची है। भारत को कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर रखा गया है, जहां कोरोना से पैंतालीस हज़ार तीन सौ तिरासी हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद बाईस लाख इकहत्तर हज़ार चौंतीस हो गई। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात पंद्रह हज़ार एक सौ इकतीस हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद आठ लाख सत्तानवे हज़ार छः सौ हो चुकी है। साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात दस हज़ार छः सौ इक्कीस हो चुकी हैं, जहां इस वायरस के अब तक कुल केसेस पाँच लाख तिरसठ हज़ार छः सौ रिपोर्ट हुए हैं। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद अट्ठारह हज़ार आठ सौ हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस तीन लाख इकतीस हज़ार दो सौ हो गए। बरतानिया में कोरोना से अमवात की तादाद छियालीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस हो गई, जबकि कोरोना केसेस की तादाद तीन लाख ग्यारह हज़ार छः सौ इकतालीस हो चुकी है। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात तीन हज़ार एक सौ निन्यानवे रिपोर्ट हुई हैं, जबकि ममलिकत में इसके मरीजों की तादाद दो लाख नब्बे हज़ार तक जा पहुँची है। चीन के शहर वुहान में कोरोना वायरस की जंग लड़ते मुतासरीन और तिब्बी अमले को खराज तहसीन पेश करने के लिए ड्रोन लाइट शो का इनेकाद किया गया। TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.